आज ये करीब साड़े तीन नहीने की फसल हो गई है और आप ये फसल तैयार है रोपाई है तू तो इसमें जड़ों का सलक्षन करते हैं संकुलाकार की कोनिकल टाइप हो और एक जैसी हो उसका जो डाया हो करीब करीब दो से सबाद दो इंच का हो जर बहुत सुंदर है इस तरीके के गाजर का 27 करते हैं और जब चैन के करलेते हैं तो इसको अ के छटाई करते हैं और जब रहिसन और जब चैन करए से 2 निचे से जल और 2 इंच ऊपर से ये इसका सई तपर से सभी दो गाजर के आप जब जैदा जड़से जड़ंर को, हम रिजेक्ट करते हैं, आप देख रहे हैं, कि गाजर की प्ल्निन जो करते हैं, उससे पहले हमें बेड कैसे बनानी चाहिए, इसको, बेड मेवे कर से, ऱमने बेड बनाई है, जब बनाई है उसके, आप देख रहे हैं, देख IRS की बेड की चोराई जो है वो करीब 4 फिट की है और 4 फिट के बाद उसमें 1.5 फिट की नाली निकलती है दोने तरग छे इंच के करीब उंचयाई इसकी हो जाती है बेट की और जो पानी हम जब लगाते हैं तो ये नालियों में जाता है ये जो वहां हमने सलक्षन करके बताया था किसकी क बताई करनी चाहिए और उसको वहां से हम ले के आए हैं आप जहां पर इसका रोपर होना है और वहां से जो हम ले के आए यह देखिए धेर है इसमें से इस तरीके का हमने जो बताया था और उसको ध्यान में यह रखते हैं कि जब इसकी इस तरीके इसको फैला लेते हैं और द और सिर्फ यह बाहर रहेगा, आप देखिए, यह बिल्कुल परफेक्ट रंग से, सही रंग से लग गया है, इसकी जो जब इसमें हम पानी लाएंगे, तो इसकी नमी इसको परयाप्त मिलेगी, इस तरीके से बराबर दूरी पे इसको लगाते रहते हैं, और इसकी लगाने के कुछ साफधानिया बहुत जरूरी हैं, आप क्राप को इस्टबिस करवा दिया, आपके, आपने रोगिंग कर ली, आपने बीडिंग कर ली, आपने खरपरवाद मुक्त क्राप कर ली, और इसके बाद आपकी बहुत अच्छी फ्लावरिंग भी आई, लेकिन उसमें आपको द्यान लखने की जरूरत है कि एक खेश से दूसरे खेट की दूरी, एक प्रजाद से दूसरी प्रजाद की दूरी, कम से कम 100 मीटर तो अतियावस्यक है, वरना क्या होगा, उसकी मक्खिया इधर आ जाएंगी और उसके बीज है वो दूसित हो जाएगा, जब इसमें जब य कि एक एकर में करीब हमको पिछली वार हमने एक एकर क्राप लगाई थी सीड के लिए, तो उसमें हमको करीब सारे चार कुंटल से पांश कुंटल तक हमको बीज मिला था, तो अगर आप देखें, प्रति एकर पैदावार के हिसाब से, तो 2000 रुपे पर केजी हमारा गाजर क बीज विखता है, और करीब करीब हम इसमें 500 केजी बीज एक एकर में हम तयार कर लेते हैं,